बच्चों, आज आप मेरे साथ हिंदी व्याकरण के अंतर्गत उपसर्ग पढ़ रहे हैं। उपसर्ग बहुत ही सरल प्रकरण है और बहुत अधिक सरल होने वाला है आपके लिए। कैसे होने वाला है? क्योंकि आप पढ़ेंगे, समझेंगे, जानेंगे, फिर यह आपके लिए सरल हो जाएगा। तो बच्चों, यह उपसर्ग मैं आपको पढ़ाना शुरू करूँ उससे पहले मैं आपके लिए एक चित्र लेकर आई हूँ। आपको उस चित्र को देखना है और उस चित्र पर कुछ लाइनें लिखी हुई हैं, उन्हें ध्यान से पढ़ना है। देखिए, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर दो बालक बालिका आपस में बात कर रहे हैं। बालक क्या कह रहा है? सज्जन व्यक्ति सदाचार और सत्कर्म पर बल देते हैं और वीर पुरुष पराक्रम पर। बालिका कह रही है, इसके विपरीत दुर्जन व्यक्ति निर्दोष निर्बल लोगों पर अत्याचार करते हैं। बच्चों, ये जो लाल रंग के अक्षर हैं, इन पर ध्यान दीजिए। ये जो लाल रंग के अक्षर हैं वो दो शब्दों से मिलकर बने हैं। कैसे बने हैं? अगर हम सज्जन की बात करें और सज्जन के टुकड़े करें तो क्या होंगे? सत प्लस जन। सत प्लस जन से क्या बना हमारा? सज्जन। ये जो जन शब्द है, इसके आगे हमने कुछ लगाया, इससे हमारा जो शब्द है वो थोड़ा विशिष्ट हो गया। फिर देखिए सदाचार, ये जो सदाचार शब्द है यह भी दो शब्दों से मिलकर बना है। किन किन दो शब्दों से? सदा प्लस आचार, सदाचार। फिर देखिए सत्कर्म, सत्कर्म भी हमारा दो शब्दों से मिलकर बना है, सद प्लस कर्म। पराक्रम भी पर, परा प्लस क्रम। इसके विपरीत दुर्जन को देखिए, दुर्जन शब्द भी दो शब्दों से मिलकर बना है, दुर्जन। निर्दोष बना है निर प्लस दोष, निर्बल बना है निर प्लस बल से, अत्याचार बना है अति प्लस आचार। तो बच्चों, आपने देखा होगा कि जब ये दो शब्दों से मिलकर बने हैं और इन शब्दों, जैसे शब्द तो हमारा जन था, लेकिन जन में हमने सत लगाया तो क्या बना हमारा? सज्जन। और यहीं पर हमने यहाँ पर दुर लगा दिया तो क्या बन गया? दुर्जन। तो इस तरह से दो शब्दों को जब हम मिलाते हैं, इससे हमारा नया शब्द का निर्माण होता है, शब्द के अर्थ में परिवर्तन होता है, विशिष्टता आती है, यही हमारा उपसर्ग होता है। देखिए, उपसर्ग शब्द उप प्लस सर्ग शब्दों के मेल से बना है, जिनमें से उप का अर्थ है पहले सर्ग का अर्थ है ग्रंथ का अध्याय जोड़ना। इस प्रकार सर्ग मूल शब्द से पूर्व उपशब्दांश लगाने से उसका अर्थ हुआ पहले जोड़ना, यानी शब्द से पहले जोड़ना। ये शब्दांश उपसर्ग कहलाते हैं। हाँ बच्चों, उपसर्ग की विशिष्टता यही है कि ये किसी भी शब्द के पहले लगते हैं और उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं। बच्चों, उपसर्ग और प्रत्यय में आप लोग बहुत ही अधिक परेशान होते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर परीक्षा में गलत भी कर देते हैं, क्योंकि आप यह समझ नहीं पाते हैं कि उपसर्ग आगे लगेगा या पीछे लगेगा, प्रत्यय आगे लगेगा या पीछे लगेगा। तो बच्चों, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, आपको ध्यान रखना है उपसर्ग, यानी कि जो किसी के पहले लगे वह हमारा उपसर्ग है। उपसर्ग हमेशा किसी भी शब्द के आगे लगता है। चलते हैं परिभाषा की तरफ। जो शब्दांश मूल शब्द से पहले जुड़कर उस शब्द के अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं वे उपसर्ग कहलाते हैं। और बच्चों, ये जो उपसर्ग है इनसे अर्थ में एक विशिष्टता भी आ जाती है। कैसे आ जाती है? देखिए, एक शब्द है हमारे पास हार। इस हार में मैंने बी लगाया, क्या बन गया? बिहार। मैंने प्र लगाया, क्या बन गया? प्रहार। बच्चों, इस तरह से हम उपसर्ग को अलग-अलग तरीके से लगाकर अलग-अलग शब्द बना सकते हैं जिनके की अर्थ अलग-अलग होते हैं। देखिए, उपसर्ग के भेद। उपसर्ग के भेदों की बात की जाए तो उपसर्ग के चार प्रकार माने गए हैं। कैसे माने गए हैं? पहले हमारे संस्कृत के उपसर्ग, फिर हम देखेंगे हिंदी के उपसर्गों के बारे में, उसके बाद हम जानेंगे उर्दू के उपसर्गों के बारे में, इसके बाद हम जानेंगे उपसर्ग की तरह प्रयोग किए जाने वाले संस्कृत के अव्यय। तो बच्चों, पहले हम सबसे पहले देखते हैं संस्कृत के उपसर्ग के बारे में। संस्कृत के उपसर्ग बहुत ही सरल हैं। कैसे सरल हैं? देखिए, संस्कृत के उपसर्ग हैं अभि, अन, परि, अब, उत, उद, दुर, दुस। इसके आगे और भी हैं। तो हम पहले अभी का देखते हैं। अभी का जो अर्थ होता है वह होता है सामने, पास और। और इससे मिलाकर जो हम शब्द बनाते हैं वह बनाते हैं अभिमान, अभिलाषा, अभिनेता। देखिए, अन, अन का अर्थ देता है हमें अभाव का तथा नहीं का, और इससे जो शब्द बनते हैं वो हैं अनादि, अनुपस्थित और अनादर। देखिए, परि, परि अर्थ देता है चारों ओर का। इससे जो शब्द बनते हैं वे हैं पर्यावरण, परिणाम और परिवर्तन।
अब, अब का अर्थ होता है बुरा, हीन, नीच, यानी कि कहीं भी लग जाए यह यही अर्थ देगा। गुण के साथ लगा तो बन गया अवगुण, नति, अवनति, अवशेष। फिर देखिए उत, उत का अर्थ होता है ऊंचा और श्रेष्ठ, और इससे शब्द बनते हैं उत्पत्ति, उत्कर्ष और उत्थान। फिर देखिए उद, उद का अर्थ होता है ऊपर और उत्कर्ष। इससे बनने वाले शब्द हैं उद्भव और उद्देश्य। दुर, दुर का अर्थ होता है बुरा तथा कठिन, और इससे जो शब्द बनाएंगे वो बनेंगे हमारे दुर्घटना, दुर्बल और दुर्जन। देखिए दुस, दुस का अर्थ होता है कठिन या बुरा। इससे शब्द बनते हैं दुष्चरित, दुष्परिणाम और दुष्कर्म। बच्चों आप चाहें तो इन शब्दों के, यानी ये जो उपसर्ग शब्द हैं, इनको, इनके अर्थ को और इनसे बनने वाले शब्दों को अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं। देखिए आगे निर, निर का अर्थ होता है निषेध, रहित या बिना। इससे बनने वाला शब्द है निर्बल, निर्भय, निरपराध। फिर देखिए नी, नी का अर्थ होता है नीचे निपुणता के साथ, और शब्द बनेंगे हमारे नियम, निबंध, निवेदन और निवारण। फिर देखिए परा, परा का अर्थ है विपरीत, उल्टा और पीछे। इससे बनने वाले शब्द हैं पराजय, पराक्रम और परास्त। देखिए प्र, प्र का अर्थ है अधिक, आगे और ऊपर। शब्द बनेंगे हमारे प्रयत्न, प्रकार और प्रयोग। देखिए वी, बी से शब्द बनेंगे हमारे विहीन, विज्ञान और विमाता। वी हमें अर्थ देता है विशेष का, अलग का और अभाव का। स्व, स्व का अर्थ होता है अपना या निजी। इससे बनने वाले जो शब्द हैं वे हैं स्वतंत्र, स्वदेश और स्वार्थ। देखिए सु हमें अर्थ देता है शुभ, सह, अच्छा और सहज, यानी आप किसी भी शब्द के आगे सु उपसर्ग लगाइए, आपको यही अर्थ मिलेंगे जो कि शुभ से संबंधित हो, अच्छे से संबंधित हो या सहज से संबंधित हो। सुपुत्र यानी अच्छा पुत्र, सुलभ यानी आसानी से प्राप्त होने वाला, सुबोध यानी अच्छी तरह से ज्ञान मिले। सम, सम है पूर्णता, सुंदर और साथ अच्छा। इससे बनने वाले शब्द हैं संयोग, सम्मान और संतोष। बच्चों अब हम देखेंगे हिंदी के उपसर्ग। आपके अधिकतर जो परीक्षा में प्रश्न आता है वह हिंदी के उपसर्ग से ही आता है। आप इन्हें गौर से देखिए।
ओ और अव अर्थ होता है इनका हीनता या रहित, और इससे जो शब्द बनते हैं अवगुण, अवघट और अवगुण। अन, अन का है अभाव और नहीं, इससे जो शब्द बनेंगे वो बनेंगे अनजान, अनपढ़ और अनमोल। उ, उ उपसर्ग का अर्थ है अभाव और निषेध, इससे बनने वाले शब्द हैं उऋण, उजाड़ और उनिंद। ती, ती अर्थ देता है हमें तीन का, इससे बनने वाले शब्द हैं तिगुना, तिपाई और तिराहा। दो अर्थ देता है दो का, इससे बनने वाले शब्द हैं दुगना, दुभाषिया और दुबला। चौ अर्थ देता है चार का, और इससे लगाकर हम बनाते हैं चौराहा, चौगुना और चौमासा। नी उपसर्ग अर्थ देता है बिना और रहित का, इससे बनने वाले शब्द हैं निहत्ता, निहाल और निपट। कु उपसर्ग का अर्थ होता है बुरा, इससे बनने वाले शब्द हैं कुसंगति, कुपथ और कुकर्म। सु हमें अर्थ देता है सुंदर, अच्छा, इससे बनने वाले शब्द हैं सुगंध, सुबास और सुजान। पर हमें अर्थ देता है दूसरा या दूसरी पीढ़ी का, इससे बनने वाले शब्द हैं परोपकार, परस्त्री और परपुरुष। ए हमें अर्थ देता है अभाव या नहीं का, इससे बनने वाले शब्द हैं अटल, अमर और अपलक। अध हमें अर्थ देता है आधे का, इससे बनने वाले शब्द हैं अधखिला, अधजला और अधकचरा। बिन का अर्थ है रहित, अर्थ शब्द बनेंगे बिन ब्याही, बिन बुलाया और बिन बोया। भर, भर का अर्थ है पूरा या भरा हुआ। हमारे शब्द बनेंगे भरसक, भरमार, भरपूर और भरपेट। देखिए उर्दू के उपसर्ग, अब हम उर्दू के उपसर्गों के बारे में जानेंगे। देखिए उर्दू के उपसर्ग हैं वे, बद, कम, ला, ना, हम, गैर, खुश, दर और हर। इनके अर्थ के बारे में जानते हैं, फिर इनसे बनने वाले हम शब्दों के बारे में जानेंगे। बे उपसर्ग का अर्थ होता है बिना, यानी बे जहाँ कहीं भी लगता है यह हमें बिना का अर्थ देता है। और हमारे जो शब्द बनेंगे वो बेरहम, बेदाग और बेनाम। बद, बद अर्थ देता है बुरा का, और इससे बनने वाले शब्द हैं बदतमीज, बदनाम, बदहजमी। कम अर्थ देता है थोड़े का, कमजोर, कम अक्ल, कम वक्त।
ला हमें अर्थ देता है कमी या रहित होने का, लाजवाब, लावारिस, ला इलाज। लाजवाब यानी जिसका कोई जवाब ना हो, लावारिस यानी जिसका कोई बारिश ना हो, ला इलाज जिसका कोई भी इलाज ना हो। ना हमें अर्थ देता है अभाव, निषेध का या मना करने का, नापसंद यानी पसंद नहीं होना, नालायक यानी लायक नहीं होना, नाजायज़ यानी जायज़ नहीं होना। देखिए हम अर्थ देता है हमें बराबर या समान होने का, हम उम्र यानी समान उम्र के, हम वतन यानी एक वतन के, और ये बच्चों है हम शक्ल, हम शक्ल नहीं है हम शक्ल, हम शक्ल यानी एक जैसी शक्ल के व्यक्ति। फिर देखिए गैर, गैर अर्थ देता है निषेध का, गैर कानूनी यानी जो कानून के मुताबिक ना हो, गैर हाजिर जो उपस्थित ना हो, गैर मामूली यानी छोटी सी बात ना हो, बड़ी बात हो। फिर देखिए खुश, खुश हमें अर्थ देता है अच्छा या श्रेष्ठ का, और इससे बनने वाले शब्द हैं खुश दिल, खुश नसीब, खुश किस्मत। दर, दर हमें अर्थ देता है मैं का, इससे बनने वाले शब्द हैं दर असल, दर किनार और दरकार। फिर देखिए हर, हर हमें अर्थ देता है प्रत्येक और प्रतीक, प्रति का, इससे बनने वाले शब्द हैं हर दम, हर घड़ी और हर पल। बच्चों अब हम उपसर्ग की तरह प्रयोग किए जाने वाले संस्कृत के अव्यय के बारे में जानेंगे। वो है अधः, अंतः, आवी, स, स्व, पर और कु। अधः का अर्थ होता है नीचे और इससे बनने वाले शब्द हैं अधः पतन, अधोमुखी और अधोमुख, अधोगति। फिर अंतः और अंतर से बनने वाले शब्द हैं अंतःकरण, अंतःपुर और अंतर्मन। फिर देखिए आबी का अर्थ होता है प्रकट और इससे बनने वाले शब्द हैं आविर्भाव और आविष्कार। स का अर्थ है सहित, बनने वाले शब्द हैं सपरिवार, सचित्र और सप्रसंग। देखिए स्व का अर्थ है अपना, बनने वाले शब्द हैं स्वदेश, स्वराष्ट्र और स्वनिर्देश। देखिए पर का अर्थ है अन्य या बुरा, बनने वाले शब्द हैं परोपकार, परजीवी और पराश्रय। फिर देखिए कु का अर्थ है बुरा, बनने वाले शब्द हैं कुविचार, कुटिल और कुपोषण। देखिए बहिर, बहिर का अर्थ है बाहर, बनने वाले शब्द हैं बहिर्गमन, बहिर्गामी और बहिर्मुख।
पुरस और पुनः, इनका अर्थ होता है दोबारा और फिर। इससे बनने वाले शब्द हैं पुनर्जन्म, पुनरागमन और पुनर्निर्माण। पुरा, पुरा का अर्थ है पहले या प्राचीन। अर्थ है पुरातत्व, पुरातन और पुराकालीन। देखिए चिर, चिर का अर्थ है दीर्घकालीन। शब्द बने हैं चिरकाल, चिर सखा और चिर परिचित। स्वयं, स्वयं अर्थ देता है अपने आप का। बनने वाला शब्द है स्वयं सेवी, स्वयं सेवक और स्वयंवर। देखिए सत का अर्थ है सच्चा या अच्छा। बनने वाले शब्द हैं सत्कर्म, सतपथ और सज्जन। देखिए सह का अर्थ है साथ। बनने वाले शब्द हैं सहोदर, सहपाठी और सहमति। तो बच्चों ये हमारे उपसर्ग के चार प्रकार थे। आपने चार प्रकार से प्रयोग किए जाने वाले उपसर्गों के बारे में देखा, जाना। बच्चों मैं आपको एक बार वापस बताती हूँ, उपसर्ग में आप बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे, यह हमें किसी भी शब्द के आगे लगाना है, धातु के हमेशा पूर्व में ही इसको प्रयोग करना है। बच्चों आपने आज मेरे साथ उपसर्ग पढ़े, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। और ये जो उपसर्ग थे इनको आप चाहें तो अपनी नोटबुक में उतार सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।